Hello guys, I welcome you to the channel. मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ। Uh, मुझे इस वीडियो में थोड़ा टाइम लगा क्योंकि I was waiting for the official update from J K S B regarding the revision of the answer key. तो लेकिन अभी तक वो ऑफिशियल अपडेट uh, नहीं आया। तो इसमें दो चीज़ें हो सकती है, या तो आने वाले दिनों में, दो तीन दिनों में ऑफिशियल की एक और बार रिवाइज़ हो सकती है, नहीं तो एसएसबी जब मेरिट लिस्ट आउट करेगा ये फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट का, तो उस वक्त वो की उसी के साथ वो रिवाइज्ड की भी अपलोड करेंगी। लेकिन अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया, अगर उन्होंने की एक और बार रिवाइज़ नहीं की, तो इसी मेरिट इसी की के साथ वो आगे मेरिट लिस्ट निकालेंगे। तो इसमें एसएसबी को एक लिटिगेशन का सामना कर आ, करना पड़ सकता है because of the issue that क्योंकि जो इस वक्त ये जो स्टूडेंट्स उस वक्त ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मार्क से लैग लैग करेंगे, पीछे होंगे, या वन मार्क से या ज़ीरो पॉइंट फाइव मार्क से, तो वो डेफिनेटली कोर्ट ऑफ लॉ में जाएँगे because of the thing that कि मैथ सेक्शन जो है उसमें दो क्वेश्चन जो सीरीज़ बी सी और डी है उनमें उनमें आप कह सकते हैं कि आंसर्स में रॉन्ग है, क्योंकि एक सीरीज़ जो है उसमें दो दो ऑप्शन सेम है, जैसे उसमें सिक्स सिक्स ऑप्शन सेम है, एक वाला एसएसबी ने सीरीज़ में राइट दिया है, दूसरे वाले को रॉन्ग दिया है, ये अनजस्टिफाइड है। इसमें एसएसबी क्या करेगी, दोनों आंसर्स उनको ठीक देने पड़ेंगे, राइट। और दूसरा क्वेश्चन एक ऐसा ही है मैथ सेक्शन पे, वो के का वैल्यू निकालना था, उसमें भी इशू है, तो वो भी उनको देखना पड़ेगा। तो इसलिए मैं वीडियो अभी तक नहीं बना रहा था, लेकिन अब जब बहुत सारे व्यूवर्स का मुझे प्रेशर आया कि अब नहीं वीडियो बनाओ, मतलब मुझे कमेंट्स आते हैं, बाकी पर्सनल मैसेज करते हैं, तो मुझे इसलिए वीडियो लेकर आना पड़ा। तो अब मैं यही कहना चाहूँगा कि मैं मैंने मैंने कुछ प्रूफ पे, कुछ फैक्ट्स पे मैं अब नया जो मेरिट लिस्ट है वो आपके सामने लाना चाहूँगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने जो पिछला जो कट ऑफ किया था प्रेडिक्ट ओपन मेरिट के लिए, वो था मैंने किया था मैंने 87 टू 91। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप देखेंगे ये जो ये मैंने कट ऑफ प्रेडिक्ट किया था, उसके बाद जो है बहुत सारी चेंजेस हुई, क्योंकि की रिवाइज हुई अबाउट सेवन मार्क्स तक ऐसे हैं जिनमें इसका इम्पैक्ट पड़ा। तो अब इस वजह से जो है डेफिनेटली स्कोर जो है स्टूडेंट्स का बहुत ऊपर जा रहा है। तो स्टूडेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं कि कट ऑफ 80 रहेगा, या कुछ यूट्यूबर्स तो 75 तक ले जा रहे हैं कट ऑफ्स को, या इससे बिलो भी। लेकिन आपको खुद देखना, बेस्ट जो एनालाइज कर सकते हैं वो एस्पिरेंट्स खुद हैं, क्योंकि वो काफ़ी टाइम से इस प्रोसेस में हिस्सा ले रहे हैं, रिक्रूटमेंट के प्रोसेस में, एग्ज़ाम वो फुल जानते हैं कि स्टूडेंट्स किस लेवल पर हैं, कंपटीशन कितना है, तो वो they you are the best जज। तो मैं कुछ फैक्ट्स लेके आपके साथ आया हूँ ताकि आपको एक व्यू मिले कि एक्चुअल में हो क्या रहा है। तो फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा। मैंने आपके सामने जो लाया इस वक्त ये है finance account panchayat account assistant जो है उसका लिस्ट। देखिए अगर आप पहले देखेंगे ये जो है या जो फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट है उसमें जो टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स थी, total number of seats finance accounts assistant में अबाउट 972 सीट्स हैं टोटल फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट में। लेकिन अगर आप ओपन मेरिट की बात करेंगे तो अबाउट 486 सीट्स रहती हैं ओपन मेरिट, इसी के अराउंड रहती हैं 486। लेकिन अगर आप ये 486 सीट्स देखेंगे, इनको एनालाइज करेंगे, एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है कि आपके लिए 486 सीट्स ओपन मेरिट में रहेंगी। एक्चुअल में जो है इसमें हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन भी कट करेगी, नियर अबाउट 50 सीट्स इसमें हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की जब कट करेंगे तो 436 सीट्स बच जाएँगी। लेकिन अगर आप डिफरेंट लिस्ट्स पर नज़र दौड़ाएँगे, पिछले फाइनेंस पंचायत अकाउंट असिस्टेंट की नज़र दौड़ाएँगे तो वहाँ पर आप देखेंगे जो फिर हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन के बाद कोटा बचता है उसमें से भी थोड़ा कुछ कम रहता है। तो मैं मान के चल सकता हूँ अगर आप 420 को एक सेफ़ ये माने, 420 सीट्स के आसपास सेफ माने कि 420 वाला लिस्ट में आ सकता है, तो उसी के हिसाब से हम देखेंगे कि कट क्या होने वाला है। सबसे पहले हम जाएँगे कि 420 जो है पंचायत अकाउंट असिस्टेंट में 420 जो रैंक था कैंडिडेट का, उसका स्कोर क्या था। देखिए मैं 420 जो कैंडिडेट है, 420 कैंडिडेट पर मैं आ चुका हूँ। देखिए यहाँ पर 420 वाला कैंडिडेट जो है वो 84.75 पर लाई करता है। लेकिन अगर आप देखेंगे 420 से ऊपर नियर अबाउट 417 वाला जो कैंडिडेट है, 417 वाला जो कैंडिडेट है उसका जो स्कोर है 85.417 वाला कैंडिडेट। तो अब आप मान के ये चलिए, अगर आपको बहुत सारे यूट्यूबर्स दिखा रहे हैं कि 84 कट हुआ था पिछले पंचायत अकाउंट्स असिस्टेंट में इतने ही पोस्ट्स का, मुझे नहीं लगता है ठीक, क्योंकि अगर आप 84 को रेफरेंस माने कि पिछले में 84 कट हुआ था, देखिए मैं आपको ले जाता हूँ 84 जो है 84 पॉइंट देखिए जी 84, देखिए 511 रैंक आती है 84 की। तो ये आप कैसे कह सकते हैं कि आप कह रहे हैं कि 510 या 511 रैंक जो है तो 84 कट हो रहा है। देखिए एक्चुअल में ऐसा नहीं हो रहा है। एक्चुअल में जो मैंने आपको अभी दिखाया कि 85 के अराउंड कट रह रहा था 417 रैंक पे, क्योंकि हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन भी जो होती है इसमें फिर, तो इस वजह से जो 417 रैंक है 85। देखिए अब आप और फैक्टर्स ऐड कीजिए, हम रेफरेंस मान के चलते हैं। देखिए जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम में जो अबाउट एक डेढ़ साल पहले finance accounts panchayat accounts assistant का एग्ज़ाम हुआ था, तो स्टूडेंट्स को जो है एक्स्ट्रा टाइम मिला अबाउट एक दो डेढ़ साल का, स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी पढ़ा था, तो उनको एक पॉलिश की ज़रूरत थी, थोड़ा उनकी लेवल ऑलरेडी बन चुकी थी तो ट्यूनिंग की ज़रूरत थी। तो यहाँ पर डेढ़ साल का टाइम मिलता है, अगर आप यही पेपर देंगे स्टूडेंट्स को मतलब इसी सिलेबस के साथ, मेरे हिसाब से यहाँ पर तो स्टूडेंट्स अबाउट जो स्टूडेंट्स हार्ड वर्क कर रहे होंगे वो टेन से फिफ्टीन मार्क्स एक्स्ट्रा ले जा सकते हैं। अगर किसी को पिछली बार सपोज़ एट्टी मार्क्स थे, वो तो आज नाइन्टी फाइव तक जा सकता है। टेन मार्क्स ऐड हो सकते हैं, आज फिफ्टीन मार्क्स ऐड हो सकते हैं। लेकिन मैं ऐसा नहीं लूँगा, मैं एवरेज में लूँगा। Due to the time factor time students को बहुत मिला तो इस वजह से सपोज़ मैं लूँगा कि three mark students extra score कर रहा है तो 85 ऑलरेडी आप देख रहे हैं इतना यहाँ पर कट हो रहा है। 85 प्लस थ्री मीन्स 88 मार्क्स तक पहुँच गए। अब दूसरी जो फैक्टर आता है वो आता है कि एग्ज़ाम की लेवल क्या थी। एग्ज़ाम की लेवल अगर आप करेंगे तो फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम था वो आप मान सकते हैं थोड़ा सा लो था as compare to panchayat accounts assistant. हाँ, मैं ये चीज़ मानता हूँ कि पंचायत अकाउंट्स असिस्टेंट में कंप्यूटर सेक्शन ईजी था, यहाँ पर वो सारे सेक्शन ईजी जैसा कि सभी यूट्यूबर्स बड़े बड़े चैनल्स कह रहे थे। लेकिन आपको ये फैक्ट भी मानना पड़ेगा यहाँ पर ऑलमोस्ट हर सेक्शन ईजी ही था, ईजी टू मॉडरेट था, क्योंकि यहाँ पिछली बार जो था इकोनॉमिक सेक्शन था पंचायत में या मैथ सेक्शन था, स्टूडेंट्स बहुत कम वहाँ पर स्कोर कर रहे थे, सिक्स फोर फाइव, लेकिन यहाँ पर एवरेज में सात आठ नौ स्टूडेंट्स ने स्कोर किया है। तो यहाँ पर आप मान सकते हैं ओवरऑल अगर पेपर की लेवल भी थोड़ी सी कम ही थी, ईजी हो गया था, तो यहाँ पर आप उसके भी तीन मार्क्स आपको ऐड करना पड़ेगा। तो मैंने ऑलरेडी कहा एटी फाइव मार्क्स आप रेफरेंस मान के plus due to the time factor तीन मार्क्स और प्लस जो पेपर की लेवल थोड़ी इजी हुई थी उसकी वजह से आपको और तीन मार्क्स ऐड करना पड़ेगा। तो ये जो टोटल है, टोटल ये बन रहा है नाइन्टी वन मार्क्स। तो फ्रेंड्स 91 मार्क्स आपको यहाँ पर एक रेफरेंस बन रहा था। अगर मैं उतना ये हैवी ज़्यादा मार्क्स ऐड भी नहीं कर रहा हूँ तो 91 मार्क्स रेफरेंस कर हूँ। देखिए अब मैं वो अनएक्सपेक्टेड जो कट ऑफ कुछ कह रहे हैं मैं वो भी नहीं कहूँगा कि हंड्रेड एबो ये हो जाएगा, क्योंकि वो सब भी पॉसिबल नहीं है इन द प्रैक्टिकल सिनेरियो. तो प्रैक्टिकल सिनेरियो में आप यही देख सकते हैं कि आ, मेरे हिसाब से मैं यहाँ पर लूँगा 90 टू 95 आप मान के चलिए जो कट ऑफ है 90 टू 95 रहने वाला है। अगर आप इस रेंज में लाई करें तो आपका अच्छा स्कोर माना जाए, your score is very good, you are you have very high chances to get selected 90 to 95 range में। बाकी अगर आपको कोई कह रहा है कि 97 कट होगा, 98 कट होगा, 100 होगा, it is not possible practically. तो बाकी अगर लोग कह रहे हैं कट, वो भी नहीं पॉसिबल है, क्योंकि एक ही पॉइंट पर फिर एंड पर सौ सौ दो सौ दो दो सौ कैंडिडेट्स होते हैं, that is also not possible. तो फ्रेंड्स आपको खुद भी एनालिसिस करनी होगी। देखिए बहुत सारे फ्रेंड्स जो हैं वो इससे नाराज़ हो जाएंगे, इतना कट क्यों ये दे रहा है अब, लेकिन मैंने आपको वो फैक्टर्स दिखाएंगे दिखाए which are true, आप ये खुद भी देख सकते हैं। बाकी अगर आपको और भी कोई क्वेरी होगी मैं आपके लिए आपकी जो क्वेरीज है वो सॉल्व करूँगा।
और और फ्रेंड्स आप ये भी मान के चलिए कि जो एसआई की रिक्रूटमेंट है, उससे जो अकाउंट्स असिस्टेंट का उसका कट ऑफ उतना डाउन नहीं जाने वाला, क्योंकि बहुत सारे फ्रेंड्स अकाउंट्स असिस्टेंट की जॉब प्रेफर कर रहे हैं as compare to sub inspector, even though sub inspector is higher level much prestige, क्योंकि because of the condition that कि जो पुलिस की जॉब होती है थोड़ी हेक्टिक होती है। Even though we salute those people, वो दिन रात उनको काम करना पड़ता है, बट पीपल जो है वो टेन टू फोर जॉब चाहते हैं, वहाँ जहाँ उनको कम काम करना पड़े, थोड़ा सा लाइफ पर्सनल लाइफ भी ठीक रहे। तो इस वजह से जो एसआई की रिक्रूटमेंट है उससे इसका कट उतना डाउन जाने वाला नहीं है। थोड़ा कुछ लोग होंगे जो पुलिस प्रेफर करेंगे क्योंकि यहाँ की कंडीशंस भी डिफरेंट है, वर्कलोड भी ज़्यादा रहता है पुलिस में, ट्वेंटी फोर सेवन टाइप का जॉब है। तो यहाँ पर उससे इतना इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा इस रिक्रूटमेंट। हाँ, जूनियर असिस्टेंट पर बहुत इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो तो फ्रेंड्स हम आपको एंड पर यही कहेंगे, हम और भी बाकी वीडियोस लाने वाले हैं डिफरेंट रिक्रूटमेंट्स के बारे में। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए ताकि हम जो भी नेक्स्ट अपडेट लेकर आएँगे वो आप तक पहले पहुँचे। थैंक्स।